Pedo ko mat kato, prashnotter. पाठबोध, मौखिक प्रश्न। सुंदरलाल किस कक्षा में पढ़ता था? उत्तर, सुंदरलाल छठी कक्षा में पढ़ता था। सुंदरलाल को क्या शौक था? सुंदरलाल को पेड़ लगाने का बड़ा शौक था। सुंदरलाल पढ़ाई में कैसा था? सुंदरलाल पढ़ाई में बहुत तेज था। वह हर परीक्षा में प्रथम आता था। सुंदरलाल नैनीताल क्यों जा रहा था? सुंदरलाल बीए की परीक्षा देने के लिए नैनीताल जा रहा था। चिपको आंदोलन का सूत्रपात सुंदरलाल बहुगुणा ने किया। अर्थ ग्रहण संबंधी प्रश्न। दिए गए पाठ का अंश पढ़कर सही प्रश्न का पर सही का चिन्ह लगाइए। वह समझ गया था, यदि पेड़ पौधे नष्ट हो गए तो पर्यावरण का संतुलन बिगड़ जाएगा। वृक्षों की अंधाधुंध कटाई से वर्षा नहीं हो पाएगी। वर्षा न होने से सूखे की स्थिति उत्पन्न हो जाएगी, जिससे अकाल की स्थिति बन जाएगी। बाहर से अनाज मंगवाने के लिए लोगों के पास धन कहाँ से आएगा? किसके नष्ट होने से पर्यावरण का संतुलन बिगड़ जाएगा? पेड़ पौधों के। वृक्षों का अंधाधुंध कटाई से क्या नहीं हो पाएगी? वर्षा। वर्षा न होने से क्या होगा? अकाल की स्थिति बनेगी। लघु उत्तरीय प्रश्न। प्रश्न का, सुंदरलाल ने अपनी मित्र मंडली में कौन सी भावना जागृत की? उत्तर, सुंदरलाल ने अपनी मित्र मंडली में पेड़ पौधों के प्रति स्नेह भावना जागृत की। उसने बताया कि ये पेड़ पौधे धूप, वर्षा, जाड़ा, धूल आदि सहकर भी हमारी रक्षा करते हैं, हमें सुख देते हैं। किसी के द्वारा हरा भरा वृक्ष काटने पर सुंदरलाल क्या करता था? किसी के द्वारा हरा भरा वृक्ष काटने पर सुंदरलाल को बड़ा दुख होता था। उसे लगता था कि कोई व्यक्ति पेड़ को नहीं, उसके शरीर के अंग को काट रहा है। वह विनम्र भाव से समझाता, न मानने पर उससे लड़ने मरने के लिए तैयार हो जाता। प्रश्न गा, सुंदरलाल को किस बात के भयंकर परिणाम दिखाई दे रहे थे? उत्तर, सुंदरलाल को पेड़ कटने से भयंकर परिणाम दिखाई दे रहे थे। वह सोचता था, इतने बड़े स्तर पर यदि सभी प्रकार के हरे भरे पेड़ पौधे धीरे धीरे कट जाएंगे तो हरे भरे जंगल उजड़ जाएंगे और गांव में बसने वाले लोग अनाथ होकर रह जाएंगे। प्रश्न घा, सुंदरलाल ने लोगों को वृक्षों की कटाई रोकने के लिए कौन सा नया ढंग समझाया? सुंदरलाल ने लोगों को वृक्षों की कटाई रोकने का एक नया ढंग समझाया कि जब कंपनी के मजदूर वृक्षों को काटने लगें तो उन उस पेड़ से लिपट जाएं, जिससे वे वृक्षों को नहीं काट सकेंगे।
वृक्षों की कटाई रोकने व नए वृक्ष लगाने हेतु लोगों को प्रोत्साहित करने के लिए क्या क्या प्रयास किए जा सकते हैं? उत्तर, वृक्षों की कटाई रोकने व नए वृक्ष लगाने हेतु लोगों को प्रोत्साहित करने के लिए नए प्रयासों के अंतर्गत इनाम योजना शुरू की जाए। वृक्षों की कटाई रोकने के लिए कानून बनाए जाएँ तथा वृक्षारोपण भी किया जाए। वनों के संरक्षण हेतु स्लोगन लिखकर भी लोगों को प्रेरित किया जाए। लोगों को अपने जन्मदिन, शादी की सालगिरह आदि अवसरों पर वृक्ष लगाने की परंपरा आरंभ करनी चाहिए। दीर्घ उत्तरीय प्रश्न, अपना शौक पूरा करने के लिए सुंदरलाल क्या करता था? उत्तर, पेड़ लगाने का अपना शौक पूरा करने के लिए सुंदरलाल आसपास के जंगलों से पेड़ों के बीज लाकर उनमें पौधा तैयार करता था। जब पौधे बड़े हो जाते तब उन्हें अन्य जगह रोप देता। कुछ ही दिन में पौधे बड़े होकर वृक्ष बन जाते थे। सुंदरलाल को पेड़ पौधों से बहुत लगाव था। पाठ में दी गई किन बातों से कथन प्रमाणित होता है? सुंदरलाल को पेड़ों से बहुत लगाव था। पाठ में दी गई इन बातों से प्रमाणित होता है कि पेड़ पौधों को वह अपने माता पिता के समान मानता था। सुंदरलाल का मानना था, जिस प्रकार माँ अपने बच्चे के लिए सभी प्रकार के दुख सुख दुख सहन करती है, उसी प्रकार ये पेड़ पौधे भी धूप, वर्षा, जाड़ा, धूल आदि अपने ऊपर सहकर भी हमें सुख देते हैं। जब कोई किसी पेड़ को काटता तो सुंदरलाल को लगता कि उसी के शरीर का अंग काटा जा रहा है। उसने पेड़ पौधों को कटने से बचने के लिए हर संभव प्रयत्न किया और चिपको आंदोलन की शुरुआत की। पेड़ पौधे हमारे माता पिता के समान हैं, सुंदरलाल ने ये क्यों कहा? पेड़ पौधे हमारे माता पिता के समान हैं, सुंदरलाल ने ऐसा इसलिए कहा क्योंकि पेड़ पौधे हमें छाया, फल, फूल आदि देते हैं। जिस प्रकार माँ अपने बच्चे के लिए सभी प्रकार के दुख सहन करती है, उसी प्रकार ये पेड़ पौधे भी धूप, वर्षा, जाड़ा, धूल आदि सब अपने ऊपर सहकर हमें सुख देते हैं, हमारी रक्षा करते हैं। पिता जिस प्रकार परिवार का पालन करता है, उसी प्रकार पेड़ मानव जाति के पालन हेतु अनेक वस्तुएँ जुटाते हैं। प्रश्न चार, किस बात पर सुंदरलाल को दुख और आश्चर्य हुआ? सुंदरलाल ने जब मजदूरों से सुना कि वह कंपनी के आदेशानुसार पेड़ काट रहे हैं, क्योंकि कंपनी जंगल, कंपनी ने जंगल काटने का ठेका ले रखा है, तो इस बात को सुंदर, सुनकर सुंदरलाल को बहुत दुख और आश्चर्य हुआ। उसने कभी सोचा नहीं था कि इतने बड़े स्तर पर सुनियोजित ढंग से पेड़ों की कटाई भी हो सकती है। प्रश्न पाँच, सुंदरलाल को किस बात के लिए आत्मग्लानि हुई और उसने क्या किया? सुंदरलाल को इस बात के लिए आत्मग्लानि हुई कि वह कंपनी के मजदूरों को पेड़ काटने से रोक न सका। इसे रोकने के लिए उसने अपने मित्र मंडली की सभा बुलाई, जिसमें गाँव के लोगों को आमंत्रित करके उन्हें पेड़ पौधों का महत्व समझाया तथा उन्हें लगातार पेड़ कटने से उत्पन्न होने वाली खतरों के बारे में भी बताया। सुंदरलाल ने लोगों के सामने क्या पक्ष रखा तथा इसके लिए उसने क्या प्रयास किए? सुंदरलाल ने लोगों के सामने ये पक्ष रखा कि पेड़ों की कटाई से पर्यावरण का संतुलन बिगड़ जाएगा। इसके कारण वर्षा न होने से सूखे की स्थिति उत्पन्न हो जाएगी। धन की कमी के कारण बाहर से अनाज भी नहीं मंगवाया जा सकता। अंत में लोग भूखों मरने लगेंगे। इसके लिए सुंदरलाल ने तरुण रक्षण वृक्षारोपण संस्थान का गठन किया तथा चिपको आंदोलन चलाया। व्याकरण बोध, निम्नलिखित शब्दों का उनके समान अर्थ वाले शब्दों से मिलान कीजिए। पेड़, वृक्ष, आकाश, गगन, मंडली, समूह, महत्व, उपयोगिता, अकाल, सूखा। अनेक शब्दों के लिए एक शब्द लिखिए। पृथ्वी के चारों ओर फैली हवा, पर्यावरण। भाषण देने वाला वक्ता, जो आँखों के सामने हो, समक्ष। जिसका होना संभव ना हो, असंभव। जिसकी कोई तुलना ना हो, अतुलनीय।